नमस्कार, Live Cities में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ प्रीति झा। इस वक्त की बड़ी खबर, Bihar में एक बार फिर से भूकंप के झटके महसूस किए गए। जी हां, दरअसल Patna में भी भूकंप के झटके महसूस किए गए हैं और इस बार का केंद्र कहाँ था इसके बारे में भी तमाम जानकारियां हम आपको देंगे। लेकिन इससे पहले आपको बता दें तो शुक्रवार की देर रात ही भूकंप के झटके पूरे Bihar भर में महसूस किए गए थे। दिल्ली में भी वो झटके महसूस किए गए थे और उस वक्त का जो केंद्र है वो नेपाल था। नेपाल में पूरे तरीके से तबाही मच गई थी। तो देखिए, एक बार फिर से ये बड़ी खबर सामने आ रही है जहां आज फिर Bihar में सहित दिल्ली में भी भूकंप के झटके जो हैं वो महसूस किए गए हैं। वहीं कई लोग भी जो इसको महसूस कर रहे थे उन्होंने बताया कि कैसे वो घर में थे और एक बार फिर से उन्होंने भूकंप के इस झटके को महसूस किया है। हालांकि कहाँ क्या कुछ हुआ है इसके बारे में तमाम जानकारियां अभी निकलकर सामने नहीं आ रही है, लेकिन शुक्रवार की देर रात जो घटना हुई थी वो आपको मालूम होगा कि नेपाल में तबाही मच गई थी, कितने लोगों की मृत्यु हो गई थी। तो वहीं बता दें आपको कि दिल्ली एनसीआर में भी भूकंप के झटके महसूस किए गए हैं और इसकी तीव्रता जो है वो 5.8 दर्ज की गई है। आज शाम चार बज के अठारह मिनट पर लोगों ने इस झटके को महसूस किया है। इससे पहले 4 नवंबर को रात ग्यारह बजकर बत्तीस मिनट पर, जी हां, वो समय आपको भी याद होगा जब कई लोग घर में होंगे और जिस वक्त ये भूकंप के झटके महसूस किए जा रहे थे सभी अपने घर को छोड़कर बाहर निकल आए थे और सभी बस इसी भय में थे कि शायद कोई बड़ी तबाही हो सकती थी, लेकिन नेपाल में ही ऐसी जो स्थिति है वो सामने आई थी और अब भी जो है वो एक बार फिर से भूकंप की जो झटके हैं वो महसूस हुए हैं। पिछली बार की बात करें तो पिछली बार जो नेपाल में केंद्र था उस समय करीब एक सौ सत्तावन लोगों की मौत हो गई थी और भूकंप का असर भारत में भी देखने को मिला था। उसके साथ ही दिल्ली, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा, पंजाब और Bihar में तो महसूस हुए ही थे और इसमें भारत में जो झटके आए थे उसमें किसी तरीके से जान माल का कोई नुकसान नहीं हुआ था। तो देखिए, बड़ी खबर सामने आ रही है, एक बार फिर से Bihar में भूकंप के झटके महसूस किए गए हैं और इसके बारे में जो तीव्रता है वह भी बताई जा रही है 5.8, जी हाँ, 5.8 जो है वो तीव्रता इसकी दर्ज कराई गई है। तो देखिए, अभी यह देखने वाली बात यह होगी कि कहां पर क्या कुछ हुआ है, लेकिन जिन लोगों ने इस भूकंप के झटके को महसूस किया है वो भी बता रहे थे कि कैसे भूकंप के झटके जो है वो आए थे और कैसे अचानक धरती जो है वो डोलने लगी। जो लोग कुर्सी पे बैठे थे उन्हें भी इसके बारे में महसूस हुआ कि भूकंप जो है एक बार फिर से आया। तो देखिए, ये दूसरी बार, क्योंकि हम बात कर रहे हैं शुक्रवार की देर रात ही भूकंप के झटके आए थे और एक बार फिर से ये बड़ी खबर सामने आ रही है कि Bihar में भूकंप के झटके महसूस किए गए हैं। चैनल को सब्सक्राइब करें, Facebook पेज को लाइक करें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।